क्या आपके बिस्तर में भी खटमल हो गए हैं या आपके किचन में कॉकरोच आने लगे हैं और आप बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं कि कैसे इनसे छुटकारा पाया जाए? क्योंकि ये जो खटमल होते हैं, बीमारियों का घर होते हैं, हमारा खून तो पीते ही हैं, साथ में बहुत सारी बीमारियाँ भी लेकर आते हैं, चाहे वो कॉकरोच हो, खटमल हो, ये ऐसे कीड़े होते हैं जिनकी वजह से हमारा मन भी ख़राब होता है, साथ ही हमें बहुत सारी बीमारियाँ भी हो जाती है, कई बार काट लेते हैं तो शरीर पे रैशेज़ वगैरह भी हो जाते हैं। देखते हैं इनसे कैसे छुटकारा पाया जा सकता है। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा, Geetakinnu Recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो सबसे पहली जो टिप है वो है कि आप अपने बिस्तर को और बेड को, जहाँ पे भी आपके खटमल लगे हुए हैं, उनको धूप दिखानी है। जितनी ये आप अच्छे से धूप दिखाएंगे कीड़े मर जाएंगे। और जहाँ पे मॉइस्चर होता है, जिन घरों में धूप नहीं पहुँचती है, वहाँ पे खटमल या कॉकरोच ज़्यादा होते हैं। दूसरी जो टिप है, आपको क्या करना है, पूरे बेड पे खटमल का spray करना है। ये एक ऐसा spray होता है, आपको मिल जाएगा मार्केट में, नहीं तो ऑनलाइन भी मिल जाएगा, मैं लिंक दे दूंगी। या फिर नहीं है तो मिट्टी का तेल spray बॉटल में भर के आप पूरे बेड पे, पूरे फर्नीचर पे, जहाँ पे भी आपको लग रहा है कॉकरोच या फिर खटमल हो गए हैं, पूरे पे spray कर दीजिए और उसे छोड़ दीजिए। चलिए जी तीसरा तरीका बताती हूँ। ये दो तरीके तो आपको करने ही करने हैं अगर बहुत ज़्यादा खटमल हो गए हैं। तीसरे तरीके के लिए यहाँ पे क्या करना है, गेहूं का आटा लेना, जितनी भी आप बनाना चाहते हैं, अगर ज़्यादा हो गए हैं तो ज़्यादा क्वांटिटी में बना सकते हैं। गेहूं का आटा मैंने आधा कप लिया है और उसके अंदर दो चम्मच कोई भी डिटर्जेंट पाउडर आपको ऐड कर देना है। इस तरह से अच्छे से मिक्स कर देना है। तीसरी चीज़ जो मैं यहाँ पे ले रही हूँ, एक चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च यहाँ पे डालनी है। देगी मिर्च, कश्मीरी मिर्च नहीं चलेगी, तेज़ वाली मिर्च यहाँ पे आपको ऐड करनी है। अच्छे से इसे मिक्स कर देना है। अब चौथी चीज़ जो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ वो कीड़े किसी भी प्रकार के हों, खटमल हो, कॉकरोच हो, मच्छर हो, सबके लिए बहुत ही कमाल का काम करता है, वो है बोरिक एसिड। ये एक तरह का पाउडर होता है जो कि आपको किसी भी केमिस्ट की दुकान पे आसानी से मिल जाएगा। ये मुझे अट्ठाईस रुपये का पैकेट मिला है। इसमें बड़ा भी आता है, ज़्यादा है तो आप बड़ा पैकेट भी ले सकते हैं। और ये कॉकरोच के लिए, खटमल के लिए बहुत ही कमाल का काम करता है। मैं इसे सालों से यूज़ कर रही हूँ और मेरे घर में एक भी कॉकरोच खटमल नहीं मिलेगा बिल्कुल भी। तो आपको क्या करना है, आधा पैकेट ये बोरिक एसिड जो है ये आपको इस आटे के मिक्सचर में मिला देना है। आधा मैं बचा रही हूँ क्योंकि एक तरीका मैं अभी और आपको बताऊंगी। तो क्या करना है, इस तरह से मिक्स कर लेना है सारी चीज़ों को। अब क्या करना है, इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करना है और इसका डो तैयार करना है, आटा गूंदना है इस तरह से।
ध्यान रखिएगा, बच्चों की पहुंच से दूर रखें क्योंकि ये बहुत ही ख़तरनाक चीज़ है, जहरीली चीज़ है कीड़ों को मारने के लिए, इसलिए बच्चों को हाथ ना लगे और कोशिश करें कि आप भी ग्लव्स पहन लें। मैंने यहाँ पे ग्लव्स नहीं पहने हैं, पर ब-, मैं बहुत सेफ्टी से काम कर रही हूँ और मैं यहाँ पे बहुत अच्छे से सारी चीज़ों को धोने वाली हूँ, हाथ को भी बहुत अच्छे से धोऊंगी। तो अगर आपके पास ग्लव्स हैं तो उनका इस्तेमाल करें, नहीं है तो सारी चीज़ों को अलग रखें और बहुत अच्छे से हाथ को भी, बर्तनों को भी बहुत अच्छे से धोएं क्योंकि ये बहुत ही जहरीली चीज़ है। बच्चों को हाथ ना लगाने दें, बच्चों से कोई भी काम इस तरह का ना करवाएं क्योंकि ये उनके लिए नुकसानदायक हो सकता है। आप भी बहुत सेफ्टी से करें। तो इस तरह से आटा गूंदने के बाद हमें इसकी छोटी-छोटी गोलियां बना लेनी है, जैसे मैं यहाँ पे बना रही हूँ। तो मैं यहाँ पे सारी गोली तैयार कर लेती हूँ। बस जिस साइज़ की भी आपको चाहिए, छोटी-छोटी, जितनी मर्जी बड़ी छोटी आप बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने सारी गोलियाँ तैयार कर ली हैं। इसे कैसे यूज़ करना है मैं वीडियो के लास्ट में बताऊँगी। चलिए जी अगले तरीके पे चलते हैं। तो इसे रख देते हैं थोड़ी देर सूखने के लिए। तब तक यहाँ पे मैं क्या करने वाली हूँ, इसी बाउल में मैं ज़्यादा बर्तन इस्तेमाल नहीं करूँगी, नहीं तो फिर सारे बर्तन ख़राब हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप गेहूं का आटा ले लिया है। आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा बना सकते हैं। इसके अंदर दूसरी चीज़ मैं डाल रही हूँ, वही बोरिक एसिड जो बचा हुआ था आधा पैकेट, उसको इसके अंदर इस तरह से ऐड कर देना है। और फिर क्या करना है, इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करना है। इसका ना हमें एक पेस्ट बनाना है, मैं आपको दिखाती हूँ। अगर आपके पास इन केस ये बोरिक एसिड नहीं है तो आप इस तरह से मार्केट में लक्ष्मण रेखा मिलती है, केमिस्ट की दुकान पे आपको मिल जाएगी, ये भी आप ले सकते हैं। इसे डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं अपने किचन में या बेड पे। कैसे यूज़ करते हैं वो मैं आपको दिखाऊंगी। या फिर आप क्या कर सकते हैं, अगर बोरिक एसिड नहीं है तो इस चौक को तोड़ के इसका पाउडर बना के भी इस पेस्ट में इस्तेमाल। तो चलिए जी इसे रखते हैं साइड में। इसे कैसे यूज़ करना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो फ़िलहाल इसे रख देते हैं। अब ये जो पाउडर हमने तैयार किया है इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इसका पेस्ट तैयार करेंगे मीडियम कंसिस्टेंसी का। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह का पेस्ट आपको यूज़ करना है, आ, बनाना है सॉरी। तो इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाते जाएंगे, ज़्यादा गाढ़ा भी ना हो ज़्यादा पतला भी ना हो, तो थोड़ा-थोड़ा करके पानी मिलाएं, एकदम से पतला ना हो जाए इसलिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाती जा रही हूँ और इसका घोल तैयार करती जा रही हूँ। ये भी बहुत ही इफ़ेक्टिव तरीका है, इसे मैं बहुत सालों से यूज़ कर रही हूँ और मेरे घर में कभी भी कोई कॉकरोच नहीं मिलता है क्योंकि ये पेस्ट इतना इफ़ेक्टिव है कि एक बार लगाने के बाद छः महीने तो गारंटी है कि आपके घर में कॉकरोच नहीं दिखेंगे, आपके किचन में कॉकरोच नहीं दिखेंगे, जहाँ जाएँ ये पेस्ट आप लगा लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरह का मैंने घोल यहाँ पे तैयार कर दिया है, ना बहुत पतला है ना बहुत ही गाढ़ा है, कुछ इस तरह का।
जैसा मैंने किया है आपको ऐसा ही करना है। ये देखिए कुछ इस तरह का, न पतला न गाढ़ा, मीडियम कंसिस्टेंसी का घोल मैंने तैयार कर लिया। इसे यूज़ कैसे करना है, इस तरह का कोई भी पुराना सा टूथब्रश ले लीजिए। मेरा ये बहुत ही पुराना सा जो कि मैं यूज़ नहीं करती हूँ, ऐसा टूथब्रश पड़ा हुआ था, तो इसी को मैं यूज़ करके इस्तेमाल करके इसे आपको दिखाती हूँ। तो ये है मेरा किचन काउंटर, मैं कैसे इस्तेमाल करती हूँ इसे आपको दिखाती हूँ। तो आपको इस तरह से अपना कैबिनेट खोलना है और जितना भी सामान है वो सारा आपको पहले निकाल देना है, खाली कर लेना है इसे। और खाली करने के बाद इसे कैसे अप्लाई करना है वो मैं आपको दिखा दी हूँ। तो बिल्कुल भी सामान ना छोड़ें, नहीं तो ये क्योंकि जहरीली चीज़ है, किसी भी सामान में लग जाएगी तो फिर वो आपके हाथ में लग सकती है और फिर आप उससे खाना खाएंगे तो फिर दिक्कत हो सकती है। तो पूरा खाली करने के बाद यहाँ पे क्या करना है, इसे अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा कैबिनेट को पहले, और कॉर्नर जितने भी हैं टूथब्रश से इस तरह से इसमें पेस्ट आपको अप्लाई करना है। सेम यही काम पूरे किचन में आपको। तो देख रहे हैं आप किस तरह से मैं हर कॉर्नर में इसे लगाती जा रही हूँ। और लगाने के बाद इन ड्रॉर्स को आपको छोड़ देना है पंखा चला के कम से कम आधा घंटे के लिए, एक घंटे के लिए, ताकि ये पेस्ट पूरा सूख जाए और कहीं पे भी ये किसी सामान में लगे नहीं। तो इसे खुला ऐसे ही छोड़ दीजिए और सूखने दीजिए। बेड की बारी है, बेड में कैसे करना है, सेम यही पेस्ट आप बेड में भी लगा सकते हैं अगर खटमल हो गए हैं, नहीं तो मैं चौक लगा के आपको दिखा रही हूँ। इस तरह से चौक को हर कॉर्नर में लगाना है, पूरे बेड में आपको इस तरह से लाइनें खींच देनी है। और जो गोलियाँ हमने बना के रखी है ना, वो इस तरह से हर कॉर्नर में डाल देनी है बेड के, ये देखिए। और ये सारे काम, सारी टिप्स को अप्लाई करने के बाद करना है। और आप देखेंगे आपके खटमल कभी ज़िंदगी में दोबारा नहीं आएंगे आपके घर में। बहुत ही कमाल की टिप्स हैं, ट्राई करिएगा और लिख के बताइएगा कि आपको ये टिप हेल्पफुल लगी या नहीं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।